इस तेल के खेल को हम आपको गहराई से समझाएंगे दिखाएंगे भी आज मुद्दे की बात में हमारे साथ दो दो एक्सपर्ट भी जुड़ेंगे और इससे समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये सरकार के लिए कितनी बड़ी मजबूरी है आपको बता दे कि मुद्दे की बात में जो हमारे साथ खास मैं माझ जुड़े हूँ है आकड़े बताते हैं कि 2016-17 के दोरान तेल पर एक्सिसाइस ज्यूटी से सरकार को 2.85 लाक रुपे, 70 लाक रुपे बताया जो रहा है कि ये मिले और 2014-15 में 99,000 करोड रुपे की तुन्ना पहले शुरुवात एके मिश्णा साब आपके साथ करना चाहूंगा मैं सर ये कीमत बढ़ रही है और सरकार दुहाई दे रही है लेकिन ये जो आकड़े हमने रखे इसके पीछे चिपी कहानी क्या है देखें चाहूला जी मैं आपको बड़े ध्यान से सुन रहा था और जो आपने आकड़े रखे हैं वो सही है सबसे पहले ये समझने कि जो हमारा देश है और जो ये प्रजातंत्र है लोकतंत्र है इसमें सरकार का सबसे पहला जो करता पे होता है वो ये होता है कि जनता हमेशा उपर रहती है और जहां तक संबह हो सके जब तक ultimate मजबूरी ना आ जाए जनता को राहत दिया जाए उनके उपर बोज न पड़ने दिया जाए दूसरी चीज़ अगर ये देखें तो पेट्रोल या पेट्रो केमिकल के जो भी प्रोड़क्ट होते हैं केवल इंडियन पॉलिक्स में इने ग्लोबल पॉलिक्स में भी अपना बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस या महत तो रखते हैं अब देखें बात यहां पर यह है कि पेट्रोल से जो गवर्मेंट को इंकम होती है वो हमारे GDP का 3.7% है पेट्रोल की कीमते जब कम थी तब भी गवर्मेंट ने पेट्रोल की कीमते बढ़ा ही अब तो उनके पास यह बहाना मिल गया है कि ओपेप कंट्री ने बढ़ा दिया है इन केमप्रिजन और टेक्स कलेक्शन के जो मीजर्स होते है जो रिटर्न वगरा फाइल किये जाते है तो गवर्मेंट क्यों उस जंजट में पड़े गवर्मेंट को पैसा चाहिए आज की गवर्मेंट दुवाई यह दे रही है कि हमें डेवल्मेंट करना है मैं यह वो है कि पिछली सरकारों ने राजस्तों को एकदम खजाने को खाली कर लिया मैं बोलना यह चाहता हूँ कि बाई आप इतना पैसा क्यों इकठा कर रहे हो लोट बंदी करके जी पैसा आप अपने पास मत रखो पेट्रोल पे हर चीज पे आपको रोखना चाह रहा हूं तेल और बीजल की कीमतों में ब्रिंदी से महँगाई बन ली है आग आप देख लिए मुद्राइव पिती नियुंतार पे है सोग मुल्क उसकांग नियुंतार पे है तेल पे लोगिक पर जवाब एक सेकिन आरहों साहिप आरहा हूं एक सेकिन एक एक मिश्रा इस लाजिक प बन करिए खुड़ा सा हम लॉजिक बात करते हैं देखे तेल पे अरे नवीन सर एक सुन लीजिए पांच साल आप चार साल आप लोगों ने बोला है हमने सुना है आज तो सुन लीजिए तेल एक ऐसी चीज़ है गॉर्मेंट के लिए इस पेसली जब देखे जब तेल के दा नवीन जी आपकी बात आजाएगी इसी में आपकी नियक की बात कर रहा हूं सुनिये तेल के तरीके से गॉर्मेंट ऐसे प्रोफिक कमा रही है जनता का खून चूच के सुनिये आप बात सुनिये यही बोल रहा था कि तेल के प्रैसर को गवर्मेंट क्यों नहीं कम कर रही है इनको रिवेन्य जनरेट करना है राजा सुई कधा करना है मैं मानता हूं अब GST वगरा लगाने के बाद भी इन्होंने देख लिया कि दुकान दुकान जाके सरकार की छमता नहीं है कि अंदर से वो राजे सुईकटा करें जो चोर लोग है उनसे राजे सुईकटा करें स्विस बैंक से जो पैसा है वो ले आके खजाना बढ़ाएं तेल एक ऐसी मजबूरी है हर आदमी की कि अगर उस पे उन्होंने प्राइस बढ़ा दिया तो मजबूरी में हर आदमी को वो टेक्स देना पड़ेगा इसके साथ साथ देखिए एक डवल खादा गवर्मेंट को क्या होता है कि तेल की प्राइस बढ़ी तो सारी चीजों की सबजी की आनाज की ट्रांस्पोर्टरेशन की कोस्ट बल गई कोस्ट बल गई तो टेक्स भी बल गया यानि एक इतना अच्छा तरीका यह हमारे गवर्मेंट को मिल गया है कि अगर आपको राजस्वी कठा करना है तो जो और तरीके हैं उसमें तो आप कर नहीं पा रहा है तो जन्ता मजबूर है तेल के हिसाब से आप मल्टी लेयर में जो है राजस्वी कठा कर लो पहला पॉइंट यह हुआ, दूत्रा पॉइंट यह हुआ, आप जड़ा यह देखिए, तेल कंपनियों के प्राइस जो होता है, निर्दारर, उसमें कौन-कौन सी पार्टी इन्वाल्व है, एक गौर्मेंट है, एक कंपनी है, उसके बाद डिस्रीब्यूटर है, मैं यह बोल है, और जितना लीटर वो दिन बर में बेशते हैं, उसको मल्टिप्लाई कर दीजिए, तो इसे से बढ़िया तो सोने का अंडा देने वाली, आज गौर्मेंट ने पेट्रोलियूम को वेल फेयर की जगा, पैसा कमाने का प्रोड़क्ट बना लिया है, मोनोफोली बना लिया पैसे बैंक में मत रखो जी, नोट बंदी आपने कर दी, जी अस्ती लगा दिया, ये सारे मीजर साब के फेल होगा है, मेक इन इंडिया से आपको पैसा नहीं आ रहा है, तारी चीजे अब पैसा कहां से आ रहा है, जहां जनता मजबूर है, वहां पे टेस लगा दो, दूसर करेंट के जो ये क्लेम करते हैं, विकास का, एक तरफ इनका जो है राज़तों बढ़ता जा रहा है, एप्ट आई बढ़ती जा रही है, सरकार के खजाने GDP बढ़ता जा रहा है, दूसरी तरफ आथ और बाद बाद देखिए, डालर जो है नीचे नहीं आ रहा है, बिरोधा म यहां जैसे जैसे ख़जाना और GDP बल रही है, लोगों की प्रॉब्लम भी बल रही है में कीमते घिर रही थी और हम रियायत देने को तैयार नहीं थे, अब स्मार्ट फाइनेशल में इमिलेट की बात कर रहे है शुरू में गॉवर्मेंट ने मेक इन इंडिया प्लान ले आए, FDI को अट्रेक्ट करने के सारे प्लान थे, इंडिजीनस ग्रोथ के इंडिस्ट्री के, स्माल स्केल इंडिस्ट्री के ग्रोथ के प्लान थे, और प्लान इसलिए थे कि इन सब से मिलके पूरा जो रेवेन्यू जनरेट होता है उसका पाई चार्ट जो है पूरा का जाकर के कम्प्लीट होगा, कि मुझे लगता है मेक इनि इंडिया से अब रेवेन्यू जनरेट नहीं हो रहा है, FDI से रेवेन्यू जनरेट नहीं हुआ, GST भी फेल हो गई रेवेन्यू जनरेट करने में जो गॉर्मेंट को पूरा खर्चा चलने के लिए चाहिए, तो सबसे सस्ता क्या है कि गौर्मेंट जनता मजबूर है पेट्रॉल लेने के लिए तो गौर्मेंट को बैठे बिठाये क्या है आपक्यू टेक्स कम करो जब पेट्रोल के दाम सस्ते से फूर आयल के तब भी इनों नहीं किया तो इससे बढ़िया financial management के क्या है कि बिना कुछ किये हुए आप जनता के बचे हुए जो जेब में पैसे है पर जो जो जाएब में पैसे है पर जो जाएब करना चाहिए बाती सब कीसे फैल हो गई है यह है इसपार्स financial management कि एक ही जगह से पूरे देश का रवेनी जन्रेट हो जा रहा है जीएस्टी में क्यों करेंगे सर जीएस्टी में करने से पूरी lobby और government को घाटा है तो growth कैसे दिखाएंगे अगर जीएस्टी में ले जाएंगे तो 3.7% सर पेट्रोलियम से आता है GDP का 3.7% contribution सर 3.7% इसे पढ़ियां आपको revenue generate करने का कोई तरीका नहीं मिल रहा है एक इंडिया से आप revenue generate नहीं कर पा रहे हो एक से एक सब्सक्राइब बादी खारे से आप revenue generate नहीं करोगे ऐसा नहीं हो साथी जनता के गर्धन पे आप तलवार राक करके revenue generate करोगे जनता मजबूर है पेट्रोलियम से करेंगे नहीं, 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 नमीनषी वासताव, जो आपके पक्ष में बोले, वो रहाष्ट भक्त हो जाता है, जो सवाल उठाए, वो रहाष्ट दोई हो जाता है. ये एक ही सवाल का जवाब दिजिए, रिवेन्यू जघंडरेशन के लिए पेट्रॉल के वू? बाकि सारे गॉर्मेंट के रेवेनी जनेरेशन के प्रोडाम फ्लाफ हो गया है आप मुझे क्यों इसी की जवाब दीजिए में कि निया इतना इंदेशिय प्राम था क्या हुआ हुआ साफकान के पास नहीं था और विपक्ष मेर आइकर आपके पास आ गया अगर आपके रेट कम करने का फॉर्मूला है अगर आपके पास कोई फॉर्मूला है नहीं बिल्कुल फॉर्मूला है रेट कम करने का फॉर्मूला है यहां पर जो अभी करेंट गवर्मेंट एक प्रतिबद्ध है कि जी सबसे सस्ता तरीका यही है तो इसी पर लगाओ एक इंटीग्रेटर एप्रोच अपना चाहिए एक रिजर फंड रखना चाहिए कि अगर प्राइसे बहुत हाई होते हैं तो हम कंसेशन देकर इसी को मैंने करेंगा ता यह यह फॉर्मूला का जिकर रहे थेंग्स 47 रुपीस के जब हम इंपोर्ट कर गए थे बग करता है तो सरकार को कहीं न कहीं जैसे कि अर्थ शांत्री साम कह रहे थे कहीं न कहीं रिलाक्सेशन के लिए कोई रास्ता इसमें निकालना पड़ेगा ठीक है चुनाव का इंतजार करते हैं सर एंपी और राजिस्तान के चुन झाल उन्म मैं जाद करते हैं सर दो एंपी और राजिस्तान के अपी और राजिस्तार क्षाशन के चुनावार्ट thanks क näह .